वीडियो में हमने यहां पर अपने राफ्ट को थोड़ा सा बड़ा किया था बाकि इस वाले आईलेंड पर हम आके क्रैस हो गये हैं तो अगर इस आईलेंड को एक्स्प्रोर भी कर लेते हैं बाकि आगे की जरनी इसके बात कंटीनू करेंगे पहले इसको मैं तोड़ देता थोड़ा सा इन्वेंटरी भी खाली कर लेते हैं यह सारी चीजे पड़ी होई है काफी टाइम हो गया एराफ्ट के ले तो मैं सारी चीजे भूल चुका हूँ कि किदर किदर को सामार रहते हैं हमारे यह सब फूड है लेकिन पके हुए नहीं है भाई पका के मुझे रखना पकने के लिए यह वाला इस पर रख देता हूं पकने के लिए बाकी यह पक जाएगा उसके बाद मैं इसको लेकर चलूंगा और कुछ पका हुआ खाना नहीं है क्या मेरे पास वाटर मेलन बहुत जादा है जिससे हमारा काम तो हो जाएगा इसको भी लेकर मैं जा सकता अब भी सावाज मिलते हैं उसको लपेट क्याते हैं यहां से मुझे डर्ट चाहिए और डर्ट के लिए मुझे सवल लेकर जाना पड़ेगा और मैं सवल लेकर नहीं जा रहा चलो अच्छा हुआ याद आ गया नहीं तो अभी वहाँ पर चला जाता फिर याद आता और सवल कहां पर होगा अब यह पता नहीं भाई इतना टाइम हो गया कि कहां पर क्या चीज़े हैं कुछ याद नहीं है चलो सवल अच्छा मिल गया अच्छी बात है अब चलते हैं फटावट से और वैसे इस पे वह पगलेट सांड भी होगा दोड़ा-दोड़ा के जो मारे गाया म उससे पंगा नहीं लेते हैं बस हमें जो काम की चीज़े हैं वो लेके वापस आ जाते हैं क्योंकि हमें सिर्फ डर्ट चाहिए यहां से अरे नहीं इदर से तो मैं जाहीं नहीं सकता पूरा मुझे इदर से घूम के जाना पड़ेगा और इदर से घूम के जाना में थोड़ लेकिन इसको देखने से पहले में काम करता हूँ के में वापस चला जाता हूँ वापस नहीं चला जाता हूँ के में तो नहीं आता होगा यह आता है क्या अरे माफ कर दो स्वारी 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 स्वार यहां पर चारा और ओर यहां पर केसे मार रहा है कि यह जैसे पर यह मलड़ spend के राज़र यह जिलव म 51 theo पूर लिए यह तो और मुस्से यहां से चाहिए σταवर ड़ीन ही रहा है यहाँ पर ऐसा के वह यह स्बस्क्षबि Sexual लुट का हुए हैं इतने डेर्ट के लिए थोड़ी नाया मैं दो डेर्ट सिर्फ टेर डेर्ट मिले सड्यार कम डेर्ट मिले मुझे और डेर्ट की जरूरत है ये बक्सा उठा लेता हूं चल इसमेसे स्क्रैब बोल्ट ये सारी सीज़ें मिल गई एक और मुझे देखना था मैं यहां से मुझे लगता नहीं साय थे जहां तक मुझे आते हैं न थोड़ा ट्रेस क्यूब तो मैंने बनाया हुआ था एक यहां पर पड़ा हुआ है मेरे पास बाकि इधर कहीं पर है एक यहां पर दो ऐसी कोई बात नहीं दो ट्रैस क्यूब से तो कुछ होने नहीं वाला नेक्स टैलेंट पर चलते हैं वहां से कुछ चीज़ परशेच करेंगे यहां से निकलने का टाइम आ चुका है तो चलो फटावट से निकलते हैं लेकिन उससे पहले मुझे न सेल बगर लगाना पड़ेगा और सेल मैंने निकाल के देख दिया था तो यह रहा सेल इसको ले ल अभी मिझे ना पीछे साइड को थोड़ा सा और एक्सटेंड करना है जिससे कि यह जो अपने अनिमल अगेर है इनको रहने के लिए यहां पर थोड़ा सा जगह बना पाऊं तो एक काम करते हैं रात हो चुका है रात में कोई काम तो करना नहीं है और मुझे नेट भी लगा रख दो स्क्रैप कहा गया यह रहा बनाते हैं एक टॉर्च इसको बनाने के लिए क्लिए यह ग्लास चाहिए नहीं नहीं इसी को बनाते है नॉर्मल वाले को दो बना ले या चार बना लेते हैं बाई अपने राफ्ट के आजू बाजू में भी थोड़ा सा उजाला कर देते हैं क्योंकि रात कर टाइम में काफी अंधेरा हो जा रहा है तो एक लगाते हैं यहां पर ओके नाइस अब देखो यहां पर काफी उजाला हो गया एक यहां पर भी लगा देते हैं दो इदर को गये और एक लगा देते हैं इस वाले जगह पर यहां पर ठीक है डन बाकि यहा आपर लग ज़ा यहां पर नीं लेगा जा क्यूंट Polski रोत फॉया भाई झाल न से निकल न हो यहां से तो निकली नहीं रहे मुझे वह बनाना पड़ाएं सब्सक्रीक जपना लिए इसका डॉय मैं warmth से इधर को करता हूँ यह बार-बार घूम जा रहा है क्योंकि अपनी राफ्ट एक ही जगए पर घूमे जा रही है इसको इधर करते हैं ये वाला भी इधर को करते हैं डन और आब यहां से मारते है फैडल थोड़ी दूर को पैडल मार देंगे तो राफ्ट निकल जाएंगि भाई इसने डुरा दिया मेरे को नली साथ के कि मैं यहाँ पर पैडल मार रहा था भाई इसने तो सिद्धा ड़रा दिया मेरे उपर अटाक कर दिया ओके तो अब यहां से हम निकल चुके हैं पीछे साइड को फटा फटा से थोड़ा सा बिल्ड कर देते हैं यह वाला काम भी यहां पर कम्प्लीट ही हो जाए इसको मैं कितना बिल्ड करूँ तीन करूँ इतना तो बहुत ज्यादा हो गया भाई इससे ज्यादा लंबी राफ्ट बनाऊंगा ने तो पूरी राफ्ट लै देते हैं अरे नहीं नहीं इसमें तो नहीं बनाना था यह तोड़ना है यह तोड़ना है और मुझे यहां पर चलके इसको भी थोड़ा पीछी साइड लेके जाना है थोड़ा नहीं जितना वह लेवल पर गया है इसको इसको भी उसी लेवल पर लेके जाना है अब प्लास् खतम हो गया कि यह लगता है प्लास्टिक तो खतम हो घड़ा है थोड़े से प्लास्टिक और पड़े हो गया है बस अर यह यहां पर है ने stain प्लास्टिक टीड़ इसको लेके चलते हैं यहां तक और सेम ऐसा है मुझे उस साइट को भी बिल्ड करना था ना ओ यह चीज तो भूल गया इधर को तो यह हो गया और सेम मुझे ना इधर साइट को भी बिल्ड करना था यह कितने ब्लॉक का है 1, 2, 3, 4 4 block का ये है और same मुझे 4 block का इधर भी build करना था तो मैं फटा बट से इधर को भी एक build करता हूँ इसको लेकर चलते हैं यहां तक 1, 2, 3 खतम plastic बहुत plastic लगने वाला इसको build करने में तो मुझे काफी सारे plastic चाहिए चलो कोई बात नहीं रात का टाइम है ना तो रात का टाइम है यही सब सामान इकठे करकरके इसको build करते रहता हूँ इतनी जल्दी रात से सुबह हो गया ओ भाई अभी हमने कुछ भी ने किया और रात से सुबह भी हो गया चलो फटाफट से यहां पर काम करते हैं 1,2,3,4 block था ना तो 4 block अब मुझे यहां से लेके जाना है एकदम आगे तक और इसमें बहुत ज़्यादा plank और बहुत ज़्यादा plastic हमारे खर्चे हो रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है complete होने के बाद मस्त लगेगा तो इसको भी मैंने सही कर दिया अब काफी बढ़िया लग रहा है यह देखने में इसको मैं यहां पर पहले repair कर देता हूँ सार्क ने यह सब तोड रखा है repair क्यों नहीं हो रहा ओके हो गया चलो done और इसको भी complete कर देता हूँ यहां पर यह वाला triangle वाला लगाके यह आ जाएगा यहां पर नाइस और यह वाले block देख रहे हो ना इसका texture सही से मैंने नहीं किया था तो आज यह भी सही कर देता हूँ क्योंकि यह ऐसे अच्छा नहीं लग रहा देखने में अब सही लग रहा है देखने में यह हो जाएगा यहां तक प्रॉपर complete ओके यहां पर एक चोटी सी राफ्ट किसी के पड़े हुए इसके उपर हमें थोड़े से खजाने मिल जाएंगे इसमें कि क्या के मिले टेक्रेशन पैकेज यह नहीं चाहिए एँखाण नहीं सकता क्या यह नहीं ले सकता चलो कोई बात महीं अभी काफी टाइम DO custom एरिया वैस्सकू तो यह रहा है employed यह अपने ऊटेंटित नहीं है यह वाला सर्व एरिया कैसे टिक हुआ हुआ मुझे यह नहीं पता लेकिन दोनों साइट का देखोगे तो मैंने इसको कहीं से अटैस नहीं किया है यह बस ऐसे ही है लेकिन एक चीछ कर सकते हैं यहां से न उस साइट को जाने के लिए रास्ता बना देता हूं क्योंकि मैं बार बार गिर जा रहा हूं इस साइट को भी और सेम इस साइट को भी ऐ मुझे यह पूरा साइड साइड वाला एरिया ना सेक्योर करना पड़ेगा जिससे कि सार्क से फिर प्रॉब्लम मी खतम हो जाए यहां पर हम थोड़ी फैंसिंग कर देते हैं कहां गया फैंस यह रहा इस वाले जगह पर लगाएंगे फैंस जहां पर कि हमारा लो मू रहेगा थोड़ा बड़ा एरिया बनाते हैं इतना सही रहेगा इतना सही रहेगा चलो इसको लेके चलते हैं पूरा यहां तक यह जाएगा इधर कम्प्लीट इतना एरिया तो बहुत है इसके लिए इतने में आराम से रहेगा चलो भीयाजी यहां से आओ इसमें आ जाओ और इसका ग्रास कहा गया इतने टाइम से इसमें ग्रास लगा यह नहीं था विचारा बहुत भूखा होगा और गालियां दे रहा होगा बुझे कैसा माली के ग्रास ही नहीं है मेरे पास खाने के लिए तो एक काम करते हैं सबसे पहले तो ग्रास लगाते हैं थोड़े से जितने हैं हमार मेरे सबस्याँ से इतने पड़े होगे यह देखना पड़ेगा 2 मुझे सारे DRU करने और Grass करें उसके बाद बनाये ठीक है आज आज को फ़ोड़ा और सई कर लेते हैं और एक चीज और यादाया मुझे हम इंजीं वी तो बना सकते हैं जब इतनी सारी चीज्षग किल लिया तो इंजन बना के भी complete करते हैं इंजन नाने के लिए हमें क्या क्या चीजों की जौरात पर पर तक वो वह भी देख लेते हैं इंजन कैसे बुच्टा है इंजन का बलू प्रिंट मुझे मिल गया था ना तॉय पर मुझे जा के देखना पड़ेगा ओ मैंने लड़न में कि या रहां कैसे अब बना सकता हूं इंजन, यह रहा इंजन, इसके लिए हमें चाहिए में चाहिए मेटल, रोप, सर्कीट बोर्ड और स्टेरिंग विल बनाने के लिए चाहिए मेटल अगर मुझे अभी 6 इंजिन बनाने हैं तो मुझे 30 मेटल चाहिए रोप वोगरे का तो जुगाड़ हो जाएगा सर्कुट बोर्ट का भी जुगाड़ हो जाएगा सर्कुट बोर्ट बनाने के लिए क्या चाहिए होता है कॉपर इंगट और वाइन को भाई मुझे Smelting वाला काम करना पड़ेगा भी गॉपर तो यहां से मुझे मिल जा रहा है कोई दिक्कत नहीए और मैंने कॉपर Smelting करके रखा हुआ था कहीं पर तो नहीं Smelting करके तो नहीं रखा है ऐसे ही रखा हुआ है मेटल इंगट मुझे जादा चाहिए तीन मेटल इंगट यहाँ पर पड़े हुए है कॉपर इंगट तो तीन आए मेरे पास ठीक है अभी मुझे और भी कॉपर इंगट चाहिए वाइन गू मुझे चाहिए तो चलोगा इसे काम करता हूँ मैं सारी चीजे फटा फट से कलेक्ट करता हूँ उसके बाद पट से इंजन बना के उसको लगा देंगे ओके गईस तो काफी टाइम समेल्टिंग करने के बाद वैसे मेरे पास सामान हो चुका है जो जो चीजे मुझे बनाना था तो फटावर्ट से वो सारी चाह बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहला चीज तो हमें चाहिए था इंजन और इंजन के लिए हमें चाहिए सर्किट बोर्ट छे सर्किट बोर्ट मुझे बनाने पडएंगे तब जाके six इंजन बनेंगे क्योंकि मैं अभी छे इंजन बनाने वाला हूँ तो सर्कुट बोर्ड के लिए हमें चाहिए कॉपर इंगट और वाइनगू वाइनगू स्मेल्ट करके रखा यहाँ पर कॉपर इंगट भी यहीं पर होगा चलो डन और फटा फट से सर्कुट बोर बनाते हैं यहाँ पर इंजन में अब चाहिए हमें रोब के लिए हमें चाहिए पाम लीफ इससे बनाते हैं फटा फट से रोब बाहर क्यों जा रहे हैं पैडल यहाँ पर रख देता हूँ चलो रोब तुम लोग वापस आजाओ फटा फट से रोब बना लेता हूँ चलो तीस रोब हो गए न अब इंजन को क्राफ्ट करते हैं वन तू त्री प्लैंक खतम हो गए अब प्लैंक हमारा यहां पर होगा ठीक है 456 चलो डन यहां पर हमने टोटल छे इंजन बनाके रेडी कर लिया और हमें एक चाहिए स्टेरिंग वील इसके लिए हमें चाहिए बोल्ट और यह चाहिए हिंज मेटल इंगट चाहिए रोब चाहिए रोब तो हो जाएगा वेड यह रहा ठीक है रोब का तो काम हो गया अब चाहिए हमें स्क्रैप यह रहा स्क्रैप मेटल इंगट चाहिए मेटल इंगट हिंज चाहिए यह रहा हिंज यह रहा बोल्ट और एक मेटल इंगट कहां पर मिलेगा यह रहा डन एक स्टेरिंग विल बन गया इंजन बन गया और क्या बाकी रह जाता है बस दोई चीजे चाहिए होती है इसके लिए तो अब इस इंजन को लगाएं कि धर यह देखना पड़ेगा यह बहुत ज्यादा बड़ा आईलेंड है यहां पर जा सकते हैं लेकिन चोड़वाबी हम कुछ और काम करiones तो इस एलेंड पे कभी और जाएंगे पहले हम इंजन गलातें हैं चे इंजन हम mustard को लगाएंगे यहां पर लगाऊ लेकिन अगर यहां पर लगाऊंगा न तो यह congested हो जाएगा इस side को लगा सकते हैं यहाँ पर one two three तीन इस side को और बाकी के तीन इस side को लगा सकते हैं लेकिन दिक्कत यह है न कि सार्क तोड़ भी सकती है इसको यह लग क्यों नहीं रहा अच्छा इसको मुझे और एक लगेगा यहां पर इन इंजन उस side को तीन इंजन इस side को भाई कुछ ज्यादा ही दूर हो गया यहां से ऑगते हैं थायiste सेखार केबर के मुझे रहें यहां तक मुझे सीचर करना पड़ेगा नहीं तो साइर काके न पता चला इसको तोड़ हमआरा इंजन ही गया भो गया सेखार करने के लिए हमें चाहिए होताँ है क्या ची होता है नेल ची होता है और मेटल इंगट ची होता है तो इतना तो मेरे पास होगा ही नेल और मेटल इंगट की यह हम इंजन को सेक्योर कर पाए तो देख लेते हैं कितना पड़ा हुआ है मेरे पास नेल तो है काफी ज्यादा और मेटल इंगट भी इधर 15 या 20 पड अंदर पड़े हुए है ना बस हमारा काम हो गया हमें सिर्फ इतनी की जरुरत था यह लेकर चलते हैं यहां तक ठीक है अब इंजन पूरा सेक्योर हो गया सार कुछ भी नहीं कर सकती बाकि इस साइड वाला बाकी रह जाता है तो यह वाला भी कर देते हैं वर्ण टू अरे ने प्रेटिंग पर लगा रखा था यहां से smelt होके मिल गया मुझे और काम करता हूँ इसमें वापस से लगाई देता हूँ जिससे कि यह smelt होता रहे इसको कर देते हैं पूरा यहां तक सेक्यूर यार एक नेल कम पढ़ गया क्या दिक्कत है इसको नेल तो ऐसे इधर ही कई मै प्लिट हो गया वैसे का इस मैं कुछ और भी सोच रहा हूँ अगर इस इंजन को यहां पर ना लगा के इस वाले में लगाए और यह वाला एरिया खाली छोड़ दें जिससे कि हम यहां से आ जा पाएं तो वो भी काफी सही लगेगा देखने में तो यह तोड़ते हैं ठीक है यहां से यहां तक पूरा और यह जाएगा एक आगे तक और इस इंजन को यहां से निकाले के यहां पर लगाएंगे यह आएगा यहां पर नाइस यह यहां से निकालेंगे और यह भी आएगा यहां पर इसको निकालेंगे यहां से यह आएगा यहां पर डन यह ज़्यादा बेटर लग रहा है तो सेम इस साइट को भी वैसे ही कर देता हो ऑगे, nice अब ये काफी सही है यहां से इसको भी बिल्ड कर दते है और ये चीज़ मैंने इसलिण किया है जिससे कि मैं इसके side में यहां पर fence बना पाउँ, ऐसे तो इसके लिए मैंने ये चीज़ किया है नई तो फिर यहां पर जगा ही नहीं रहाजाता इस side को आने के लिए तो इस side को मैं fence बना दूँगा तो काफी सही लगेगा ऐसे मैं एक काम करता हूँ fence वाला काम भी complete कर लेता हूँ पूरे side side में fence लगा देता हूँ जितना भी हमने raft build किया है fence के लिए मुझे काफी सारा चाहिए wood ये रा wood जितना भी fence लग सकता है उतना पहले लगा देता हूँ यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक लेके चलते हैं यह आ जाएगा यहाँ यह आएगा इस side को ओके nice और यहाँ से पहले यह front वाला fence लगा देते हैं यह जाएगा यहाँ तक done इसको लेके चलेंगे अब इस side को और उसके बाद यहाँ से यह इधर को आएगा यह लेके चलेंगे पूरा यहाँ तक plank फिर से कतम हो गया कोई दिक्कत नहीं है plank हमारे पास पड़ा हुआ है okay guys यह देखो भाई अपने raft पे space कितना हो गया इसका structure कुछ अलग ही सोच रखा है मैंने भाई पूरे पूरे plank खतम हो गया बस इतने plank बचे हुए मेरे पास नहीं थोड़े और होंगे ना इधर या इधर यहाँ पर है इसको लेके चलेंगे इस side को ऐसे यहाँ पर मैं सोच रहा हूं दो block करते हैं जिसे की थोड़ा जगे रहे हाँ दो block ज्यादा बेटर रहेगा उसके बाद इसको इधर को लेके चलेंगे अब वेट यह यहाँ पर और यह कर देंगे यहाँ पर complete नाइस सेम हम इस side को भी करते हैं इसको भी मैं एक block और बढ़ा कर देता हूं ऐसे और उसके बाद फिर यहाँ पर फेंस लगाएंगे यहां कभी proper complete हो गया इस side कभी proper complete हो गया है आगे का रह जाता है न यहां वाला रह जाता है तो इस side को भी पहले complete कर लेते हैं इसको लेके चलते हैं यहां तक टूर में का चाप से सुढ़ाता विया सुआ को दिगो न है कि अपना कैसा लग रहा है वैसे बेढ टेंट कि धर को है लाध्य चली ऑने बहुँत चैप से इतना स्पैस उद्धर साइट में पर पूरा ट्रू ट्री लगा सकते इस सपाइट इसे बहुत सारी चीजें करनें बहुंट ज़्यादा स्डॉर्स बनें इसको करने में स्टैड्म्ज इसको मैं क्याता हो यहांपर तो आएगा ने और इस यहां पर ज्यादा easy रहेगा, मैं आराम से आके यहां से rotate कर सकता हूँ जिदर side को भी करना रहेगा, बहुत ज़्यादा सामान नेट में फसा हुआ है, पूरे सामान इकटे कर लेते हैं, अरे नहीं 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 तोड़ने कर नहीं तोड़ने कर नहीं तोड़ने कर नहीं, नली सार्क रुपजा तोड़ने कर नहीं, बहुत मेनद करके बना है ओ, मर गई, इसको मैं harvest कर लेता हूँ, कहां गई आजाओ फाइनली सार्क मर गई पांच मिनट बाद ही आएगी अब मैं यहां से निकलता हूँ अरे मैं यहां से तो निकल भी ने पाऊंगा कोई बात नहीं अरे मैं पीछेज़ भी ने चड़ सकता चड़ सकता हूँ बाई यापर मुझे जगे बनाना पड़ेगा जहाँ से कि मैं चड़ पा हूँ मैंने पूरे side side से fails कर दिया ये भी यहां से अटाते हैं डन और नेट को भी मुझे यहां से अटाना है नेट को अलग जगा पर लगाना है तो आज नीचे साइड से पूरे राफ्ट को एकदम ही प्रॉपर कंप्लीट कर देते हैं सिर्फ उपर साइड को बिल्ड करना रहेगा सब नेट तो मैंने निकाल लिया लेकिन जहां जहां से नेट निकाला है वहां पर मुझे वापस से फिल करना पड़ेगा तो पहले इसको कंप्लीट करता हूँ यह आ जाएगा यहां यह आ जाएगा डन इधर साइड से यह पूरा कंप्लीट कर देते हैं ओके सब अब नेट को लगाएं कहां पर यह देखना पड़ेगा वैसे इस वाले लाइन में तो नेट लगाई नहीं सकता क्योंकि अगर मैं यहां से यह तोड़ूंगा फिर यह भी फेंस टूट जाएगा तो फिर मुझे इस वाले लाइन में नेट लगाना पड़ेगा कोई बात नहीं चलो इसी में लगा देते हैं बात में हम इस नेट को अटा देंगे जब हमें जरुरत नहीं रहाएगा सामान की तब हम इस पूरे नेट को अटा देंगे नहीं होने वाला है यह टोटल आठ नेट और बचे हुए है और भी नेट की जरुवत पड़ेगा मुझे लगता है अरे नीचे गिर गया सॉरी सॉरी यह कैसे नीचे गिर गया ओ नो अरे उपर कैसे चड़ू रुको ओ बच गया वाई एक नेट लगाने के चिक्कर में मेरा बैंट बच जाता अभी यह कंप्लीट हो गया अभी मुझे और भी चाहिए वर्ण टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवेन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल भाई बारह और चाहिए अभी मुझे फटा-फट से नेल्स बना लेते हैं रोप भी बना लेते और पांच इदर हो गया 10 नेट हो गया मेरे पास दो और चाहिए ओके डन यह हो गया टोटल बारह नेट और इनको फटा-फट से लगाना स्टार्ट करता हो इधर साइट से येलो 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 यहाँ पर अरे नहीं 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 क्यों गिन जाता हूँ भार भार जैए tent Canal सार्क ने टेक किया तकर ये वाले नहीं कॉभल लlइन तो फेले कम्प्लेटेश हो गया अब यह भी कम्प्लेश हो गया डवान अब सामान की कोई दिक्कत नहीं होने वाला कियो मुजिक कॉछ ज्यादा नेट लगा हुआ है, काफी सारा सामान यहां पर इकठा हो जाएगा, थोड़े मुझे small वाले plot चाहिए, यह दो हैं, और यहां पर तो small वाले नहीं है, तो मुझे यहां से craft करना पड़ेगा, small वाले crop plot बनाने के लिए मुझे चाहिए rope, rope हमें यहां से लेना पड़ स्माल वाले क्राप प्लोट बनाता हूँ मैं कितने बना लो पांच पांच दस दस बन गए न तो इनको अब लगाएंगे यहाँ पर यह आएगा यहाँ यहाँ पर ऐसे ही इसके बाजो में लगाते चले जाएंगे जितना यह फेंस लगा रखा है न इसके साइड साइड में यह क्राप प्लोट लगा देंगे ओके तो एक कम पढ़ गया एक में हो जाएगा या एक और चाहिए एक और लगा दूंगा न तो बढ़िया लगने लगएगा थोड़े से रोप चाहिए मुझे पत्ते मिल जाओ भाई पत्ते चलो पत्ते मिल गही है यह रहा रोप यह एक और क्रॉप प्लोट इसको लाएंगे गिप्ट भी मिला है गिफ्ट को आपन कर लाते हैं देखते हैं इसमे क्या मिला है motivation quotes लगा सकते है तेझे है sofa बना सकते है तेझे है इसको हम लगाएंगे यहाँ पर थोड़े से seeds यह पड़े हुए है, seeds मुझे और भी ज़्यादा चाहिए, और यह जो flower हमें मिल रहे है, इन flowers हम कलर बनाएंगे और क्लर बना के फिर राफ को पेंट करेंगे, जब अपनी राफ को पेंट करेंगे ना, तब देखना यह राफ कितना ज्यादा क्रेजी लगेगा, अभी के लिए то, हमारे पास सीड्स ही नहीं है, चलो जितना सीड्स था, वह तो मैंने लगा धिया, कि इसमें पाने डालना रहेगा, तो हम यहां से पाने लेके, इस में इसे पाने डाल चकते है, नाइस, तो अब हमें कोई island दिखेगा, तो हम उस island में जाएंगे, और वहां से seeds उठा के, इस वहाले पूरे लगाता हूं और इन सब को ले चलके उपर लगाता हूं यार एक चीज़ का दिक्कत हो गया अब मैंने यहां पर फ्लाव लगा दिया ना अब यह बतक आगे बार बार प्रसान करें कि पूरा सीट्स खा जाती है बाई अब मुझे इसके लिए कुछ करना पड़ेगा वह स्केर यहां पर रोटेट करके ऐसे डन इसमें लगाएंगे बैटरी लगजा और इसको करेंगे और यह वाला उटाना पड़ेगा इसको यहां पर लगाते हैं यह वाला हटाके यहां पर लगाते हैं अब तो हो गया आगा नाइस पैसे हमें next location का code मिल चुका था जो है बैलबवा island रुको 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 नली सार्क तोड़ देगी तोड़ देगी भाई मेरे जाते जाते नहीं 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 अरे यार next वाले वीडियो में मैं इसको पूरा complete करने वाला हूँ भाई इस सार्क से मुझे चुटका रहा चाहिए बस हो गया भाई बहुत जादा हो गया यह सार्क हमें बहुत परसार कर रही है वैसे next island का code हमें मिल चुका था इसमें मैंने डाला है क्या 2354 नहीं यह code तो नहीं था वैलबवा island का code था 9508 तो इस code का हम इसमें डालते हैं 9 9 यह रहा 9 इसमें रहेगा 5 यह रहेगा 0 यह रहेगा 8 ओके डन next island यहां से बहुत ही ज़्यादा दूर है 1927 मिटर भाई वो भी इस side को पूरा एक काम करते हैं raft को मूडते हैं इस side को ऐसे पूरा nice अपने को जाना एक दम नाक के सीधे इस side को बस बस हो गया हो गया I think सही होगा यह गडबड भाई यह तो गडबड हो गया थोड़ा सा और right में चाहिए अपने को कोई बात नहीं अभी कर लेता हूँ खाना मेर बस नहीं है wait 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 अभी के लिए यह खा लो खाना पगा देंगे कोई tension नहीं है थोड़ा सा और हमें right में जाना है इस side को ऐसे थोड़ा और right थोड़ा और right आई ये I guess ये perfect होगा हम engines को on करना भूल गया है एक बार को check करते हैं कि भाई engines work कर रहे हैं या नहीं तो सब में plank डालता हूँ nice और देखते हैं कि अपनी raft कितनी speed से जाती है engine को start करने के बाद 2 km रहा ना काफी speed से जा सकते हैं जब इसमें plank डालके इसको start करेंगे चलो इसमें भी plank डाल दिया इसमें भी डाल दिया अब एक बार को सारे engine को start करते हैं देखते हैं हमारी speed कितनी हो जाती है और अब करते है engine को start सबसे पहले तो मुझे थोड़ा सा स्टेरिंग को इदर को घुमाना पड़ेगा जिससे कि हमारी राफ्ट यहां से निकल पाए अब सही है डन तीन इंजन तो कुछ काम ही नहीं कर रहा भाई मैंने बहुत जादा बड़ा राफ्ट बना दिया तीन इंजन का कोई मतलब नहीं है देख रहे हो कुछ भी नहीं हो रहा कोई स्पीड नहीं मिल रहा हमें इसको भी ओन करते हैं फिर देखते हैं क्या राफ्ट की स्पीड बढ़ती है चल comfort Soul מק किया इसको भी किया इसको भी किया ये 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 बढ़ गई बढड गई बाइस पीड़ देहना आप ठोड़ी तो मिली होगी मिली ये दुटा मेनिन येज दखो अब अपनी 라는 मस्त स्पीड से चलने लग गई है रात हो चुका है ना पटा पटते पहले सो जाता हूँ और सुबह उते हैं एकदम जोरों की भूख लगी है खाने के लिए तो कुछ हो गा नहीं नारियल ही खा लेता हूँ पके वए यह भी है यह भी खा लेता हूँ गाइस राफ्ट की स्पीड दो को यार बहुत ते हो जोगी है पहले बहुत धीरे धीरे जाती थी लेकिन अब काफी तेजी से अपनी राफ्ट आगे को बढ़ रही है जो हमें नेक्स्ट लोकेशन पर जाना है ना वहां पर हम बहुत ही ज़्यादा जल्दी पहुच जाएंग झाल कर दो झाल को बहुत है जाएंगा।